एक सिंगर के अलवम फेल हो जाने के बाद वो बहुत ही जादा अपसेट थी तो गिटारिस्ट के साथ उसने अफेर किया बाद में उसे पता चलता है कि गिटारिस्ट का एक डाक सिक्रेट है और इस वज़े से सब घड़बड हो जाती है हलो फरिंड्स आज मैं आपको प्लश ये 2013 की एक ठ्रिलर हॉलिवड मुवी एक्स्प्लेन करने वाल हो ये एक बहुत अची ठ्रिलर है और हमेशा आपका आपकी सीट के एच पर रखेंगे तो चली एकस्प्लेशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टाट होती है और हम देखते हैं कि एक लड़की को एक आदमेन चेर से बान कर रखा था वो चिला रही थी पर उसे छोड़ता नहीं उसके उपर उसने बहुत सारे स्टोन्स डाल दिया और जिन्दा उसे गाड दिया इसके बाद हमारी में क्यारेक्टर हेली और उसका कार्टर एक जनरलीस था और यह दोनों एक दूसरे को बहुत ही ज़्यादा पस्सन आये थे बहुत ही जल्दी जल्दी बात आगे बड़ी और एक दूसरे के साथ उन्होंने शाधी भी कर ली थी का ब्रदर कारट और को उसका खयाल रखने के लिए गया ता है वो दोनों एक ब्रदर को अखिला छोड़कर एक नई लाइफ कर ली इस वज़े सो डिप्रेस्ट हो गया था ब्रदर के जाने के बाद किसी भी चीज में उसका मन नहीं लगता था बहुत सारे मंद गुजर गये और उसी के बाद वो कुछ लिख पाई थी फाइनली अपने ब्रदर को डेडिकेट करने के लिए उसने बहुत सारे सौंग्स लिखे उसे पूछ जाता है कि तुम्हारे ब्रदर का प्लेस कोई ले पाईगा हैली ने कहा कि हमने जिस गीटारिस को रखाया वो भी बहुत ही तैलेंटेड है पर मेरी ब्रदर की जगाँ कोई भी ले नहीं सकता इस गीटारिस का राम था एंजो और हैली के मैनेजर को मिला था उन्हें लग रहा था कि उसे अलग लेवल पर लेका जा सकता है इंट्रूइ अच्छे से हुआ और सब लोग बहुत पॉजिटिव थे कि अल्बम सक्सेस्फुल होगा अल्बम के प्रोपोशन के लिए हेली को अलग अलग जगा पर अपने फैमिली को छोड़कर जाना पड़ता है अपने ब्रदर की टेक्ट के बाद फैमिली से हो ज़रा दूर हो गई थी लोगों के लिए हेली ने जब ओल्ड सॉंग परफॉर्म किये तो उसे बहुत अच्छा रिस्पॉंस है फिर वो कहा थी कि नेक्स सॉंग मेरे मेरे ब्रदर के लिए डिडिकेट किया है यह उसके नए अल्बम का था लोगों इने सुना पर इसके लिए कोई भी चेर नहीं आती अगर इसी तरीके से रिस्पॉंस मिला तो अल्बम खतम हो जाएगा इसके बारे मेरे मेरे मैनेजर से बात कर दिया मैनेजर ने कहा कि सॉंग को कैच अप करने के लिए जाड़ टाइम लगता है तुम जादा वरी मत करो हिली जब उपने रूम में जा रही थी तब ही एक फैन उसके पास आ गया उसे जबरदस्ति एक चीज़ पर साइन करने के लिए कहता है हिली साइन कर देती है पर उसके बाद उसने उसे लिपस्टिक लगाने के लिए कही उसे जबरदस्ति कर रहा था तब ही वहाबर एन्जो बोज गया उसे पुश करकर जल्दी से वहाँ से भाग जाते है जाकर बात रूम में जुप गया हिली को डर लग रहा था तो एन्जो उसके साथ रूम तक आया वो अपने अलबम के रिव्यूज को लेकर बहुत ही ज़दा अफसेट थी तो एन्जो ने कहा कि तुम्हें ज़दा वरी करने की ज़रुवत नहीं है इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता तुम्हारे मन में जो भी है यह सब कुछ तुम बात मुझे कह सकते हो तुम्हें रिलाक्सेशन की ज़रुवत है हैली को उसने लेटा दिया और बहुत ही अच्छा मसाज करता है इसके बाद स्लोली स्लोली उसके साथ इंटिमेट होने लग गया सुबह हुई और हैली को कार्टर का क्वाल आता है कल राज हो भी हुआ इस बात के लिए उसे बहुत ही इगिल्टी लग रहा था वो अपने बच्चों से बात कर दिया फिर उसने कार्टर से बात किये पर कार्टर जरह अपने काम में भीजी है वो नोटिस करता है कि हेली रिलाक्स लगती है उसने उसे कहा कि अगर तुम जाओ तो ब्रेक ले सकती हो मुझे एक बुक डिल में लिए है और इसके बाद एक दो साल तक तुम्हें काम करने की जरूरत नहीं पड़ेगी हिली से मिलने के लिए फिर उसकी मैनेजर आती है उनका आलबम भिक नहीं रहा था तो रेकॉर्ड लेबल ने उसके पैसे भी कम कर दिये थे हिली बहुत ही डिस्टब होके मैनेजर से बुछती कि अब करना क्या पड़ेगा उसके बाद बहुत सारे सुलूशन थे पर मैनेजर ने कहा सिर्फ एक बहुत ही अच्छा सौंग लिखो उसके बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा वो लिखने की बहुत कुछिश करती है पर उसके बाद वो एंजों के पास आके उसे वो एक माउंटन के पास लेकर जाती है एंजो ने इस सौंग को अपनी दून दी और हिली को यह बहुत ही अच्छा रखता है उसके करीब आने लग गया और कीस करने लगता है हिली ने कहा कि कर राद हम दोनों बहुत ही जादा रंग थे हमारे बीच जो भी हुआ यह मैटर नहीं करता मेरी फैमिली है और मैं किसी को भी हर्ट नहीं करना चाहती है एंजो कहता है कि हम हमारी रिलेशनशिप कैजूल रखेंगे इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ेगा हिली फिर भी इस बात के लिए मना कर देती है हिली का नेक्षो होता है तो जिस फैन ने उसे हरास किया था उसका एक लेटर उसे मिला शो के बाद हिली अपने टीम से कहती है कि मैंने और हिंजो ने बहुत अच्छा सौंग लिखा है इससे हम अच्छे से क्रियेट करेंगे और सब कुछ ठीक हो जाएगा रात में दोनों पार्टी करते हैं सौंग लिखते हैं इसमें वो इंटिमेट भी हो गए इसके बाद हिली घर पर आती है घर का डोल खुला था और अंदर से कुछ भी आवाज ने आ रही थी तो इस वज़े से वो डर गई वो अपने बच्छों के रूम में जाती है तो सब खेल रहे थे एक्च्छल में कार्टर ने हैली को इमेल किया था कि आज रहा थो इंटरू के लिए जा रहा है इनकी नाने भी आप बदल चुकी थी हैली बच्छों को नीचे ले कर गए और वो गहती कि मैंने तुम्हारे लिए प्रेजेंट्स लाए उपन करने के बाद तो रेलाइस करती है कि शाय तो होटेल रूम में रहे गए उसे एंजो का कॉल आता है उसने का मेरे बैग में तुम्हारे बच्छों की गिफ्स रहे गए थे हैली ने पूछा कि क्या तुम घर पर आ सकते हो पर एंजो अल्रेडी घर के बाहर था हैली ज़रा सप्राइज थी पर उसे अच्छा लगा था बच्छे बाहर आगे और गिफ्स देखकर बहुत ही खुश थे है इसे स्टार्ट करने के लिए एंजो की हेल्प लेते है खेलते खेलते हैली का बच्छा एंजो को काट लेता है और इस बच्छे से एंजो उस पर बहुत ही ज़्यादा गुसा हो गया वो भी उसे जाने के लिए कहती है रात में उसने बच्छों को सुलाया पर उनकी लाइफ में चल क्या रहा है इसके बारे में उसे कुछ भी आईड़ा नहीं था सुबह वही तो कार्टर घर बर बहुत चुका था उसके साथ सो रहा था इसके बाद उसके साथ इंटिमेट हो जाता है अगली दिन हेली की मैनेजर के साथ मिटिंग होती है वो जो म्यूजिक वीडियो बनाने वाले थे इसका सारा बज़े स्टूडियो ने काट लिया था अब इनके बाद सिर्फ हाफ बज़ेट है और इस पर न्यू सॉंग वो रिकॉड कर सकते है हेली डिमोटियोड होने लग गई थी तो उसके मैनेजर उस पर चिला कर उसे फिर से मोटिवेट कर देती है वो घर पर आई तो एंजो कार्टर के साथ मिल कर गिटार बज़ा रहा था सब पार्टी कर रहे थे हेली ने पुझा कि तुम यहाँ पर कर क्या रहे हो कार्टर ने कहा कि बच्चों का टॉट टूट कया था और एंजो ने उन्हें हेल्प कर दी गर पर एक गिफ्ट है जो उस फैन का था इस वज़े से हेली बहुत ही डिस्टब हो कि कि उस फैन को घर का पता भी पता है कार्टर कहता है कि जादा वरी मत करो हम उसे हेंडल कर लेंगे एंजो ने टमाटर लाए थे तो इससे वो डिनर बनाते है डिनर करते वाग कार्टर ने एंजो का एक लॉकेट नोटिस किया इसमें एंजो ने हैली की हेर्स रखे थे ये उसके लिए ज़़ा सीसिश होता है, पुरा दीन इनों ने साथ सपेंड किया और राद में मूवी देख रहे थे हेली कहती कि मैं सोने के लिए जाती हूँ एंजो ने कहा कि आप मैं निकलता हूँ पर कार्टर कहता है इतने रात में तुम्हें नहीं जाना चाहिए एंजो को अपने गेस रूम में रखने के लिए कार्टर ने हेली को मना लिया एंजो कहता है कि वैसे भी हम दोनों को सौंग पर काम कहना है तो यह सही आईड़ा रहेगा हेली एंजो के रूम में बहुत जादा घुसा होकर आगे उसे कहती कि तुम्हें यहाँ आना नहीं चाहिए तुम जल्दी से जल्दी यहाँ से चले जाओ तुम इस तरीके से मेरे साथ नहीं खेल सकते हैं एंजो हेली के पास आ जाता है और फिर दोनों इंटिमेट हो गए घर आने पर कार्टर जारा ठक गया था और हेली में जादा इंट्रेस नहीं दिखा था क्योंकि आज कल बहुत ही जादा काम कह रहा है अगली दिन हेली एंजो के घर पर उसे मिलने के लिए उसे कहती कि तुम इस तरीके से मेरी लाइफ के साथ इंटरफेर नहीं कर सकते है उसने नोटिस कहा कि एंजो के बोर्ट पर उसकी फोटोस लगाई हुई थी एंजो कहता कि मैं एक फिल्म डारेक्टर भी हूँ तुमारी सॉंग को मैं ही डारेक्ट करूँगा उसने डारेक्ट की हुई शॉर्ट फिर्म उसने उसे दिखाए इसकी स्टोरी से बता चलता है कि एंजो की सिस्टर उसे बहुत तकलिव दे दी थी एंजो ने उसे बदला लिने के लिए उसे चेर से पान दिया उस पर सारे स्टोर्स गिरा दिया जिन्दा उसे उसने काड़ दिया यही मूवी के फर्स का सीन था हेली को उसका वक्ट बहुत ही अच्छा लगता है उनके पास जादा पैसे भी नहीं थे तो इस वज़े से उन्होंने एंजो को हायर कर लिया हेली के साथ उसने एक बहुत ही नजदीक से वीडियो शूट किया कार्टर ने जब एस सब देखा तो उसे लग रहा आता कि एंजो गे है तो इस वज़े से उसे कोई भी ऑब्जेक्शन ने आता इनकी वीडियो बहुत अच्छी बनी थी तो सब लोग बहुत खुश थै हेली की मैनेजर एंजो से बात करती है उसे कहती कि तुम्हें हेली और उसकी फैमिली की ज़रा स्पेस देना चाहिए वो सब मिलकर फिर पिक्निक जाते है हेली की बिल्स खतम हो चुगे थे तो डॉक्टर के पास आई डॉक्टर उसका सारा चेक अप करती है उन्हें पता चला कि हेली प्रेगनेंट है हेली एंजो को बात करने के लिए मैसेज करती है कार्टर ने अल्रेटी वेक्सिक्टॉमी कर ली थी इसका मतलब है उसे कोई भी बच्चा हो नहीं सकता इसका मतलब है यह बेवी एंजो का था हेली ने सर्च किया कि वेसे टॉमी का फेलियोर रेट क्या होता है कार्टर घर पर है और जब वो टैबलेट देखता है तो इसके बारे में हेली को सर्च करता देख उसे सब कुछ पता चल गया हेली कहती कि मैं तुम्हें बता नहीं वाली थी यह एक मिराकल है और मैं भी एक बच्चा चाहती हूँ कार्टर ज़रा इस बात के लिए अंशोर था पर फिर भी इसे एक्सेप्ट कर लेता है बाहर एक डिलेवरी मैन बच्चे की क्रीब लेकर पहुच जाता है कार्टर इस बात से गुसा हो गया क्योंकि सबसे लास उसे पता चला है पर हेली ने कुछी को भी बताया नहीं था वो एंशो को कॉल करती है और कहती कि तुम्हें कैसे बता चला मैंने तो तुम्हें बताया भी नहीं था एंजो कहता है कि ये सब चीज़े होती रहती है एंजो को हेली और कार्टर में जो भी बात हुई इसके बारे में पता था हेली इस बात से बहुत डर जाती है उसने फिर डारेक्ली अपने मैनेजर को कॉल किया उसे सारी चीज़े बता देती है मैंनेजर ने कहा कि तुम डरो मत मैं लॉयर से बात करूँगी और एंजो को तुम से दूर रखूँगी सब कुछ ठीक हो जाएगा हिली कहती कि अलवम के फेल हो जाने के बाद में कोई भी सौंग लिख नहीं पा रही थे तो इसी वज़े से इस सब मुझसे गलती हो गए उसे बहुती बुरा लग रहा था हिली ने कार्टर को बताया था कि वो बेबी क्रीब उसके मैनेजर ने भेजी है यहावर आते वक कार्टर और एनी में बात होई थी तो आनी ने कहा कि मुझे इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है यह एक इस्यू हो सकता है पर मैनेजर कही थी कि मैं सब को समाल होंगी कुछ भी वरी मत करो कार्टर ने हिली को कंफरंट किया वो समझ चुका था कि बेबी एन्जो का है लंज करता है वो कार्टर को कॉल आया हिली की मैनेजर की डेथ हो गई थी उसका किसी ने मर्डर किया है वो इस बात से बहुत अफसेट हो जाती है रात में घर के बाहर कार्टर अपना गुस्सा निकालने के लिए खड़ा खोद रहा था हिली को लगा कि कार्टर ने एन्जो को हड़ कर दिया है तो हेल्प मागने के लिए वो नेबर के पास चली गए नेबर के घर में एन्जो रह रहा था उसने कहा कि तुमारे बच्चों का खैल रखने के लिए मैंने यही पर घर ले लिया हिली बुश्ती की हाँ के ओनर कहा गए एन्जो ने कहा कि वो ट्रिप पर चले गए एन्जो कहता है कि अब सब कुछ ठीक हो जाएगा हम अमारे बेबी को अच्छे से बढ़ा करेंगे कार्टर और एन्जो में जगड़ा हुआ था तो इसी वज़े से कार्टर उसके लिए कवर खोल रहा था गर में हिली को बेबी के आवाज आने लगके वो जाकर देखते हैं तो हावर बेबी मोनिटर्स थे हिली की घर में जो भी चल रहा था इस सब कुछ एन्जो सुन पाता था उसने घर में बहुत सारे कैमेरेज भी लगाए हुए था रूम में हिली ने उसके पागल फैन की हैंडराइटिंग भी देखी हिली को डराने के लिए सारे गिव्ज भी एन्जो भी भेज रहा था हिली समझ गए कि एन्जो पूरी तरीके से साइक हो है और उससे यहां से बाहर निकलना पड़ेगा उसकी सारी बातों में हाँ में हाँ मिलाती है कहती कि मैं जरा डर गई थी पर मैं अब तुम्हारे साथ रहने के लिए पूरी तरीके से रेडियू उसने कहा कि मुझे बातरूम यूज करना है बातरूम में जाने के बाद वो नोटिस करती है कि ओनोर को एंजो ने मार दिया था वो बहुत ही जादा डर के जल्दी से वहाँ से खिड़की खोल कर वो बहार निकल जाती है जंगल से भागते भागते हो घर तक आके जो ग्रेव कार्टर बान रहा था उसे में उसे बान कर रख दिया गया था हेली उसे देखकर छुड़वाने के कोशिश करती है तभी हेली की नानी वहाँ पर आके उसे हल्प मांगती है पर नानी वहाँ से चली गए यह नानी एक्च्वल में एंजो की मदर थी और उसे सब चीजों को लेकर हेल्प कर रही थी हेली ने कार्टर को अकेले भाहर निकलने के लिए हेल्प किये तभी नानी हेली के बच्चों को लेकर जा रही थी हो कार में बैट पाती तभी हेली ने उसे नोटीस कर लिया वो ज गुसा होकर उसे पत्ता से मार डालने की कोशिश करता है एंजो ने कहा कि मेरी मदर सारे बच्चों को समा लेती और हम दोनों फ्री होते है फाइट में हेली नोटिस करती है कि एंजो के पास उसके ब्रदर किरींगे इसके वारे में एंजो ने कहा कि मैं तुम्हारे ब्रदर से बहुत प्यार करता था पर उसने कभी भी मुझे accept नहीं किया मेरे पास कोई भी choice नहीं थी इस वज़े से मुझे उसे मारना पड़ा मैं जब तुम्हारे साथ था तो तुम भी मुझसे प्यार करती थी हेली इस बात से बहुत ही ज़ादा गुस्सा होगे वो प्लान को वाटर करने का पाइब लेती है और एंजो के गले में उसने डाल दिया उसके मुँपर रखने के बाद कार्टर पाने को ओन कर देता है और इसी तरीके से उसे मार डाल दिया हेली ने एंबुलन्स बुलाए और कार्टर अब स्टेबल था कुछ दिनों बाद जब वो उसे मिलने की लाए तब भी कार्टर उसे कोई भी बात नहीं कर रहा था वो सैड होकर जाने लगके पर कार्टर उसे रोक लेता है उसने उसे फाइनली माफ कर दिया था इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है अगर आपका एक्समेशन चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा ये बहुत सारी मूवीज लेकर आत रहता है प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल ओडिवेशन आइकों दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगी और एक ने मूवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखे